देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमसे क्या पूछा गया है, What is a good fuel. हमें यहाँ पे किसको डिफाइन करना है, हमें यहाँ पे गुड फ्यूल को डिफाइन करना है। तो इसको हम यहाँ पे पॉइंट वाइज डिफाइन करेंगे। तो देखते हैं यहाँ पे पहले पॉइंट में क्या लिखा है, which has a high calorific value. अब यहाँ पे कैलोरिफिक वैल्यू होती क्या है हमें वो पता होना चाहिए। जैसे कि भी यहाँ पे मैं किसी भी सबस्टेंस को बर्न कर रहा हूँ, जो यहाँ पे क्या होगा, कंबस्टेबल सबस्टेंस होगा जो यहाँ पे जल सके। अगर मैं वहाँ पे वन किलोग्राम उसको बर्न करूँगा और उससे निकलने वाली जो एनर्जी होगी वो यहाँ पे क्या होगी, कैलोरिफिक वैल्यू कहलाएगी। क्योंकि इसकी जो यहाँ पे यूनिट होती है वो यहाँ पे क्या होती है, किलो जूल पर किलोग्राम होती है। कि उससे निकलने वाली जो एनर्जी होती है इसको यहाँ पे जूल से डिनोट करते हैं और हम यहाँ पे जो सबस्टेंस बर्न करते हैं उसका यहाँ पे मास होता है। तो उसी को यहाँ पे क्या बोला गया है, कैलोरिफिक वैल्यू बोला गया है। और जिसका सबसे ज़्यादा यहाँ पे कैलोरिफिक वैल्यू होगा वही यहाँ पे अच्छा फ्यूल कहलाएगा। अब देख लेते हैं यहाँ पे second point, which has a proper ignition temperature. अब यहाँ पे इग्निशन टेम्परेचर होता क्या है, अगर मैं यहाँ पे दो चीज़ लेता हूँ, अगर मैं यहाँ पे एक पेपर लेता हूँ और एक यहाँ पे मैं वुड लेता हूँ, यहाँ पे वुड से ही पेपर बनता है बट यहाँ पे दोनों अभी अलग चीज़ है। अब यहाँ पे मैं इग्निशन टेम्परेचर की बात कर लेता हूँ दोनों की, तो यहाँ पे जो पेपर का इग्निशन टेम्परेचर होगा वो यहाँ पे क्या होगा, कम होगा, लो होगा, और इसका जो होगा वुड का वो हाई होगा। वो इसलिए होगा क्योंकि पेपर जो है वो आसानी से जल जाता है और मतलब इसको कम टेम्परेचर चाहिए होता है बर्न होने के लिए, जबकि वुड को यहाँ पे ज़्यादा टेम्परेचर चाहिए होता है बर्न करने के लिए। तो यहाँ पे प्रॉपर इग्निशन टेम्परेचर का मतलब ये हुआ जिसका यहाँ पे सबसे कम लो इग्निशन टेम्परेचर होगा वो यहाँ पे क्या होगा, अच्छा फ्यूल होगा, जिसको यहाँ पे जलने में कोई भी परेशानी ना हो। अब देखते हैं यहाँ पे third point, which burns without giving out any smoke और हार्मफुल गैस। जो यहाँ पे विदाउट स्मोक जले, जैसे कि मैं यहाँ पे वुड की बात कर लेता हूँ, अगर हम यहाँ पे लकड़ी को जलाते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, धुआं निकलने लगता है, जैसे कि हमें यहाँ पे ब्रीथिंग इशू होता है और वो यहाँ पे जहरीली गैस जैसे निकालता है, यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड हो गई और कार्बन डाइऑक्साइड गैस हो गई। अब देखते हैं यहाँ पे थर्ड पॉइंट में क्या लिखा है, which burns without giving out any smoke और हार्मफुल गैसेस। तो वो सबस्टेंस जो यहाँ पे बिना धुएं के जले और बिना कोई प्रदूषित गैस छोड़े जले, उसको यहाँ पे गुड फ्यूल की कैटेगरी में डाला गया है। जैसे कि यहाँ पे एलपीजी हो गया, क्योंकि अगर हम यहाँ पे लकड़ी को जलाते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, धुआं भी निकलता है और हार्मफुल गैसेस भी निकलते हैं, जिससे हमें यहाँ पे सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकती है। बट एलपीजी में ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि एलपीजी यहाँ पे एक अच्छे फ्यूल की कैटेगरी में आता है और वो यहाँ पे कोई भी धुआं और कोई भी हार्मफुल गैसेस प्रोड्यूस नहीं करता। अब देखते हैं यहाँ पे fourth point, which burns smoothly and does not leave behind much ash after burning. तो वो, वो यहाँ पे अच्छा फ्यूल कहलाया जाएगा जो यहाँ पे आसानी से जले, यहाँ पे कोई भी पदार्थ जलने के बाद ना छोड़े, तो वो यहाँ पे किस कैटेगरी में आएगा, अच्छे फ्यूल की कैटेगरी में आएगा। और फिफ्थ पॉइंट देख लेते हैं यहाँ पे last point, which is cheap, easily available, easy to handle, safe to transport and convenient to store. जो यहाँ पे सस्ते में मिले, ईजिली हर जगह मिल जाए, उसको यहाँ पे हैंडल करना आसान हो, यूज़ करना आसान हो और उसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाना काफ़ी आसान हो और उसको रखना आसान हो। तो ये सारी चीज़ अगर मैं वुड और एलपीजी को कंपेयर करना चाहूँगा तो एलपीजी में ये सारी खूबी होती है, इसलिए वो यहाँ पे गुड फ्यूल की कैटेगरी में आता है। तो होप आपको यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अब हम यहाँ पे चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।